सभी को नमस्ते। Class 8th की Physics में आज हम नया चैप्टर Friction शुरू कर रहे हैं। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर Friction आपके लिए होगा, क्योंकि आगे भी जब तक आप Physics पढ़ते रहेंगे Friction से जुड़े रहेंगे। और अभी क्या है, ये शुरुआती एकदम, मतलब Friction की यहाँ से शुरुआत हो रही है। तो अगर शुरुआत से जुड़े रहेंगे इस टॉपिक से, तो जब तक पढ़ते रहेंगे तब तक आपको इस टॉपिक को पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी, हमेशा सरल लगेगा और हमेशा इंटरेस्टिंग लगेगा। ठीक है, आज यहाँ पर हम तीन टॉपिक को लिया है हमने। सबसे पहले समझेंगे कि Friction है क्या, ठीक है, फिर Factors Affecting Friction, कि Friction किस, किन, कौन कौन से ऐसे पैमाने कह लें या आधार हैं जो Friction को Friction बनाते हैं, और तीसरा है Necessary Evil. ठीक है, इसको भी समझेंगे कि क्यों ये एक आवश्यक खराबी है हमारे लिए, एक अनिवार्य खराबी है या बुराई है। ठीक है, तो देखो Friction के लिए क्या है, आप वैसे भी फेमिलियर हो गए इस वर्ड से, हिंदी में घर्षण कहते हैं Friction को, लेकिन आज हम एक्चुअल मीनिंग Friction की यहाँ समझने वाले हैं। पिछला चैप्टर याद कीजिए, Force एंड प्रेशर जब हम लोग पढ़ रहे थे वहां पर भी Friction आया था। हमने कहा था कि अगला चैप्टर Friction है, वहां डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखो अब शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज जो है उसको दिमाग में बैठाइए, समझिए कि Friction एक Force है, एक बल है, ठीक है ना। वहां इसीलिए उस चैप्टर में Friction को हमने पढ़ा था, क्योंकि Friction एक Force है। अक्सर ऐसा देखा गया है कि Friction लोग पढ़ लेते हैं, जानते हैं किस कारणों से हो रहा है, क्या है, सब कुछ है, लेकिन एक Force है ये उनके दिमाग में पता नहीं क्यों बात नहीं रुकती। ठीक है, तो इस बात को सबसे पहले बैठाइए दिमाग में कि Friction एक Force है, एक बल है, घर्षण एक बल है। कैसा बल है भाई? तो आप देखें, हमने जैसे वहां पर भी आपको बताया था, फिर बताते हैं। अगर किसी टेबल पर आप अपने बॉक्स को, पेंसिल बॉक्स को या बुक को थोड़ा Force दे करके मोशन में लाएं, ठीक है, थोड़ी आप देखेंगे कि जब आप बुक को ढकेलते हैं या बॉक्स को ढकेलते हैं तो थोड़ी दूर चल करके वो रुक जाता है। ठीक है, क्यों रुक जाता है? क्योंकि वो Friction के कारण उस पर एक Force लग रहा है, उसको कहते हैं फ्रिक्शनल Force या Force ऑफ Friction, जिसके कारण वो रुक जा रहा है। आपने जितना Force दिया उससे तो वो, अ, मोशन में आई बुक, और Friction ने उसको अपोज किया, उसका विरोध किया, उसके मोशन का विरोध किया। तो आप समझें कि Friction जो है एक खर्चीला बल है। खर्चीला बल क्या होता है, आप आगे की स्टडीज में भी खर्चीला बल शब्द अक्सर सुनेंगे। खर्चीले बल से मतलब ये है कि वो अपोज कर रहा है, ठीक है ना। आप हमें लगता है थोड़ा थोड़ा समझ पा रहे होंगे किसको अपोज कर रहा है, आप थोड़ा लिख लेते हैं, फिर आपको समझाएंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा।
It is a force, it is a force which, which opposes the relative motion, the relative motion, it is a force which opposes the relative motion between two surfaces. देखो अगर राइटिंग क्लियर ना हो तो उसके लिए हम साथ-साथ यहाँ बोलते जा रहे हैं, एक बार और दोहरा देते हैं। It is a force which opposes the relative motion between two surfaces, यानी ये एक बल है जो दो सतहों के बीच, सतह समझ रहे होंगे आप, सरफेस, दो सतहों के बीच लगने वाले, अ, रिलेटिव के लिए आपेक्षिक, हमें जहाँ तक ध्यान है आपेक्षिक होता है रिलेटिव के लिए, आपेक्षिक गति का विरोध करता है, ठीक है, विरोध, अ, सापेक्ष, सापेक्ष गति का विरोध करता है, आपेक्षिक नहीं सॉरी, सापेक्ष गति का विरोध करता है। अपोज यानी विरोध करना, अपोजेस विरोध करता है, ठीक है ना। तो आप विरोधी बल भी कह सकते हैं इसको, खर्चीला बल, विरोधी बल। यहाँ मेन बात क्या आई, कुछ पॉइंट्स में समझें। हमने सबसे पहली चीज कही कि Friction एक Force है, ठीक है, it is a Force पहली लाइन में आ गया, which opposes the relative motion, खर्चीले बल की जो बात की या विरोधी बल की जो बात की वो इस लाइन में आ गया। सबसे गजब, अ, सबसे अच्छी बात, रिलेटिव मोशन जो हो रहा है किसके बीच, बिटवीन टू सरफेसेस। तो यहाँ मेन क्या है कि सरफेस, जो सरफेस, दो सरफेस मिल रही हैं उस पर जो मोशन हो रहा है उसका ये विरोध कर रहा है, ठीक है। अब यहीं से इस टॉपिक पर हम कूद सकते हैं, कैसे, बिटवीन टू सरफेस की जब बात हुई तो अब आपको खुद थोड़ा-थोड़ा आइडिया लग रहा होगा कि Factors Affecting Friction में क्या बातें हो सकती हैं। जो भाई ऐसे पैमाने या ऐसे फैक्टर्स जो Friction को जन्म दें या Friction को Friction बनाएं, उसी की हमें बात करनी थी इस टॉपिक में। हमने यहाँ सरफेस बता दिया कि Friction जो है वो दो सरफेस के बीच हो रहे सापे-, हो रही सापेक्ष गति का विरोध करता है। तो इसका मतलब यहाँ सरफेस से रिलेटेड चीजें होंगी। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ आएगा नेचर ऑफ सरफेस, जिन सरफेसेस के बीच मोशन हो रहा है उसका नेचर कैसा है, ठीक है। लेकिन वहाँ से पहले एक चीज यहाँ रह जाती है। हमने एक बात कही कि Friction एक Force है, तो इसकी यूनिट क्या होगी, भाई Friction एक फिजिकल क्वांटिटी है तो उसकी यूनिट होगी, क्या होगी आप सोचें। जब Force है तो Friction की भी यूनिट क्या होगी, न्यूटन होगी। ठीक है, हमने आपको हर बार बताया है, पिछले कई लेक्चर से हम बताते आ रहे हैं कि Force की यूनिट न्यूटन होती है, Friction एक Force है तो Friction की यूनिट न्यूटन होगी। और यूनिट को मत छोड़िए, इसको बिल्कुल दिमाग में रखिए कि Friction की यूनिट न्यूटन है। क्यों? क्योंकि Friction एक Force है। अब आ जाते हैं इस टॉपिक पर, Factors Affecting Friction वाली जो बात हमने कही, तो सबसे पहला पॉइंट वहां हमने आपको बता ही दिया। यहां सबसे पहला पॉइंट आता है nature of, nature of surface, किस टाइप का सरफेस है। अब देखें आप, आपने कई बार देखा होगा कि आपकी जो चप्पलें होती हैं या टायर होते हैं, ठीक है ना, ये इसमें कुछ डिजाइन सी आप कहते हैं या एक उभार बना रहता है, ठीक है ना, तो ये सब क्या है, सरफेस का नेचर है, इर्रेगुलरिटीज है, ठीक है ना। देखो होता क्या है ना कि आ-, अब इसको आप ऐसे समझें, आपके घर में कोई संदूक होगी या बक्सा होगा, आप सोच करके देखें, अगर आपने कभी ऐसा किया हो, किसी बक्से, कोई बक्सा अगर कहीं रखा हुआ है, आपसे कहा जाए कि इसको ढकेल करके दूर ले जाओ, काफ़ी टाइम से वो वहाँ रखा हुआ है, आप जब उस पर Force लगाएंगे, जाहिर सी बात है उसको पुश करेंगे, मतलब Force लगाएंगे, जब Force लगाएंगे तो आपको एक अच्छा खासा Force लगाना पड़ेगा, तब वो बक्सा आगे बढ़ेगा। एक फिक्स अमाउंट ऑफ Force के बाद ही वो बक्सा बढ़ेगा, है ना। आप इसको और अच्छे से समझने के लिए एक बात समझ सकते हैं, बक्से को आप जब दोनों हाथ से आपने ढकेला तब तो वो आगे बढ़ने लगा, ठीक है, Force लगाया। आप ये बात कह रहे हो कि मेरे द्वारा अप्लाइड Force के कारण, मेरे द्वारा लगाए गए बल के कारण वो बक्सा आगे बढ़ा, बिल्कुल सही बात है, कोई गलत नहीं है। लेकिन आप ही अपनी एक उंगली से भी तो Force लगा सकते थे, वो भी तो Force लगता, तो क्यों नहीं आपने एक उंगली से उसको आगे बढ़ा दिया? तो भाई जाहिर साहब का जवाब होगा कि एक उंगली से हम उतना Force नहीं लगा सकते जो कि बक्से को आगे बढ़ा सके, ठीक है। उस Force की जरूरत क्यों पड़ रही है? क्योंकि वहां जो बक्सा रुका हुआ है उस पर एक फ्रिक्शनल Force लग रहा है। आप जैसे ही Force लगा रहे हैं तो Friction भी अपना काम कर रहा है और बक्से को बढ़ने नहीं दे रहा है। Friction की अपनी एक फिक्स औकात है, एक कैपेसिटी है, ठीक है। जब आप उसकी औकात तक अपना Force लगा देते हैं तब भी बक्सा रुका रहता है, जब उसकी औकात के आगे आप Force लगाते हैं तब बक्सा बढ़ सकता है।
समझ रहे हैं ना? बक्से को एक फिक्स अमाउंट ऑफ Force चाहिए जिसके बाद वो मोशन करेगा। क्यों रुका हुआ है? क्योंकि Friction उस पर Force लगा रहा है, और Friction जितना लगा सकता है उससे अधिक आपको लगाना होगा। कम लगाएँगे तो आपके ही बराबर Friction Force लगा करके उस बक्से को रोका रहेगा। क्यों? क्योंकि Friction क्या है? अपोजेस द रिलेटिव मोशन। वो उस मोशन को रोकने की कोशिश करेगा। आप Force जितना लगाएँगे उतना Force Friction वापस लगा देगा और उस बक्से को रोका रहेगा, अगर उसके पास उतनी कैपेसिटी है, अगर Friction का Force उतना है। मेरी बात को समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन हम इस समय बोल रहे हैं। आप जितना Force लगा रहे हैं, अगर उतना ही Force उस बक्से का Friction लगा सकता है तो वो उतना Force लगा करके रोका रहेगा। वो जितना लगा सकता है आपने उससे अधिक लगा दिया तो बक्सा बढ़ जाएगा, फिर नहीं रोक पाएगा Friction. ठीक है, थोड़ी थोड़ी बात भी अगर क्लियर हो रही है तो बहुत अच्छी बात है। अगर कुछ अटपटाहट है तो आगे उसको क्लियर किया जाएगा। आगे आने वाले लेक्चर्स में जब हम लोग उसी टॉपिक को पढ़ेंगे जिसकी हम यहाँ बात करना चाह रहे हैं, तो वो चीज़ें आपको और क्लियर होंगी। अब यहाँ बात कर लेते हैं नेचर ऑफ सरफेस। तो नेचर ऑफ सरफेस में ही चाहे आप आगे बढ़ा लो या अलग पॉइंट कर लो उसको, इर्रेगुलरिटी। इर्रेगुलरिटीज जो होती हैं, एक रफनेस कह लो, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो Friction को Friction बनाती हैं, ठीक है। अच्छा, अब तीसरी चीज Necessary Evil. क्यों भाई अनिवार्य क्यों है ये हमारे लिए, समझते हैं इसको भी। देखो, आपने एक बात गौर की होगी या आपने घर में सुना होगा, जब आपके घर में गीला पोछा लगाया जाता है, अधिक पानी के साथ अगर घर में पोछा लगे तो कहा जाता है देखो बेटा वहाँ संभल के जाना, नहीं तो फिसल के गिर जाओगे। कहीं अगर गलती से किसी से तेल गिर जाता है तो लोग कहते हैं वहाँ जाना मत, नहीं फिसल सकते हो, अभी हम तेल साफ कर दें फिर जाना। पाउडर गिर जाता है, अभी मत जाना, फिसल जाओगे, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आपको घर में सुनने को मिलती होंगी। या अगर आप, अ, किसी सीट पे बैठें, किसी कुर्सी पे बैठें और आप सरक रहे हैं धीरे धीरे, अरे कुर्सी बड़ी चिकनी है क्या, हम बैठ नहीं पा रहे हैं टिक करके इस पे, सरक रहा है जैसे, देखा होगा आपने, सुना होगा मतलब, ठीक है। क्यों ऐसा है? क्योंकि देखो हमने क्या कहा, Factors Affecting Friction में हमने देखा कि रफनेस, जब कोई भी रफ बॉडी होती है तो उस पर Friction बढ़ने लगता है, ठीक है ना। आपने अगर कहीं तेल डाल दिया तो आप फिसल के गिर गए। क्यों? क्योंकि ऑयल के कारण वहाँ उस सरफेस पे Friction कम हो गया तो आप फिसल के गिर गए। तेल ना होता, जो एक नॉर्मल Friction है जमीन का और आपके, अ, पैर के तलवे का, तो वो ये दो सरफेसेस टच में हैं, Friction है, आप आराम से चल पा रहे हैं। हमने जहां कहीं तेल या पाउडर इस तरह की चीजें डाल दी या पानी डाल दिया तो आप फिसल के गिर जाओगे। क्यों? क्योंकि Friction कम हो गया। तो कहीं ना कहीं Friction की जरूरत हमें है। तो ये एक बुराई जरूर है। क्यों? क्योंकि रिलेटिव मोशन का अपोज कर रही है, opposes the relative motion, oppose तो कर रही है, लेकिन जरूरत भी है हमें, इस विरोध की जरूरत है, ठीक है। और कुछ समझते हैं, वही जो हमने टायर की बात की, आपके चप्पल की जो इरेगुलरिटीज हैं या रफनेस हैं वो इसीलिए हैं ताकि आप आराम से चल सकें, फिसले नहीं, गिरे नहीं। टायर की डिजाइन इसीलिए इस तरह होती है ताकि वो जमीन पर उसकी पकड़ अच्छी बनी रहे Friction के कारण, वरना गाड़ी फिसलेगी, वो और डेंजरस हो सकता है, ठीक है। आप कैरम खेलते होंगे तो होता है ना कि जब स्ट्राइकर नहीं बहुत तेजी से मूव कर पा रहा है, अरे पाउडर डालो, पाउडर डालो, खेल नहीं अच्छा हो रहा है, तो पाउडर डालते हैं आप तो Friction कम हो जाता है, कम हो जाता है, खत्म नहीं होता है, ठीक है ना। आगे भी Friction को अभी और डिटेल में पढ़ना है, इतने से कहानी पूरी हो नहीं जाती है। बहुत खूबसूरत टॉपिक है, घबराने वाली कोई बात नहीं है इससे, जितना फील करेंगे उतना आएगा। दो पॉइंट और इसमें Factors Affecting Friction में क्या, देखो तुम देख रहे हो तीनों टॉपिक को हम एक साथ मिलाते हुए चल रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक बार में सब इसका बता दिया, सब इसका बता दिया, फिर उसका बताया, सारी चीजें एक साथ मिलाते हुए, क्योंकि अभी आपका पिटारा खाली है, आप Friction के बारे में बहुत कम जानते हैं, अभी तो शुरुआत हुई है, धीरे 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 भरा जाएगा, तब आनंद आएगा। और क्या अफेक्ट करता है भाई? देखो अफेक्ट करने में एक लिख देते हैं वेट के कारण, वेट ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। देखो बक्सा जितना भारी होगा उतना ही अधिक आपको Force लगाना पड़ेगा।
है ना, उतनी उसकी कुव्वत बढ़ जाएगी, उसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी कि वो आपके Force का अपोज कर सके या मोशन का अपोज कर सके। ये बा-, ये वाली लाइन अभी उतनी क्लियर हमें लगता है नहीं हो रही होगी, ठीक है। आगे की क्लासेस में इसको हम क्लियर कर देंगे, उसकी चिंता मत करिए। लेकिन थोड़ा-थोड़ा फील लाइए कि हाँ बक्सा बड़ा हो गया तो हमें Force अधिक लगानी पड़ी, तो कहीं ना कहीं Friction का भी Force बढ़ गया, ठीक है। एक चीज और आती है, ये तो बात हो गई वेट की, रफनेस की, इरेगुलरिटीज हो गई, ठीक है ना, कि Friction जो है एरिया पर डिपेंड नहीं करता है। इस भ्रम में मत रहना कि बक्सा जितना बड़ा होगा या सरफेस एरिया बक्से का या किसी भी ऑब्जेक्ट का जितना बड़ा होगा उससे Friction बढ़ेगा, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस भ्रम में मत रहना कि सरफेस एरिया बड़ा होने से Friction को कोई फर्क पड़ता है, नहीं, वेट से फर्क पड़ता है, सरफेस के नेचर से फर्क पड़ता है, उसी में रफनेस आ जाती है तो रफनेस से फर्क पड़ता है, सरफेस एरिया से कोई फर्क नहीं पड़ता, वेट से पड़ता है, ठीक है ना। तो हमें लगता है आज इन तीनों टॉपिक्स में काफ़ी कुछ आपने नया जाना होगा, नया सीखा होगा और बहुत अच्छा लगा होगा, ऐसी हम उम्मीद करते हैं, ठीक है। तो अब आप बुक को पढ़ें और चीज़ें अगर कुछ जानना चाहते हैं तो बेशक आप गूगल पर कुछ सर्च करके Friction के बारे में और पढ़ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक आप बुक को पढ़िए और चीज़ें देखिए, वीडियो को देखिए, इसी में जो लिखा है उन्हीं को बार-बार पढ़ने की कोशिश करिए, समझने की कोशिश करिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, फिर कुछ नया जानेंगे, कुछ नया सीखेंगे। धन्यवाद।